omshanti. सात फरवरी के शुरू में आप सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि या तो हम बीमारी कॉन्शियस हो जाएँ या तो फिर हम सोल कॉन्शियस हो जाएँ। तो बीमारी कॉन्शियस के बजाय खुशी-खुशी से हिसाब किताब चुक्तू करने वाले सोल कॉन्शियस भवा। तन तो सबके पुराने हैं ही, क्योंकि अंतिम जन्म में आ गए तो सबके तन पुराने हैं ही। हर एक को कोई ना कोई छोटी बड़ी बीमारी है, मानते हैं हमसे सब कुछ। लेकिन तन का प्रभाव अगर मन पर आ गया तो डबल बीमार हो, बीमारी कॉन्शियस हो जाएँगे। मतलब अगर हमने अपने बीमारी के बारे में दिन भर सोच रहे हैं, औरों को बता रहे हैं ये हो रहा है, वो हो रहा है, ऐसा हो रहा है, तो हमारा फिजिकल बॉडी की तरफ ज़्यादा ध्यान जा रहा है, तो मन के ऊपर असर पड़ रहा है बॉडी का, फाइव एलिमेंट्स का। तो हम बीमारी कॉन्शियस हो गए, ना कि सोल कॉन्शियस। सोल कॉन्शियस आत्माएँ दुनियावी चीज़ों में बिजी रहती हैं, अपने कर्म में बिजी रहती हैं, सेवा में बिजी रहती हैं, तो ऑटोमेटिकली तन भी क्या होता है, तन की फीलिंग्स नहीं आती है। एग्जाम्पल, आप इतने बिजी हो, आप कहीं से जा रहे हो अचानक से और किसी से धक्का लगा, पहले भी बात करिए, हाथ कहीं पे कट गया, थोड़ा सा खरोच आ गई, आपको पता नहीं चला, आप पहुँचे अपने ऑफिस, अपने स्कूल पहुँचे, घर वापस पहुँचे, आपने देखा भाई ये कपड़े लाल लाल क्यों हैं थोड़े से, फिर जाके देखा आपने अरे वहाँ पे तो कटा हुआ है, फिर जाके आपको दर्द होना शुरू हुआ। ये महसूस किया आपने कभी? उस समय हम सोल कॉन्शियस इतने बिजी थे, हम बॉडी कॉन्शियस नहीं थे, तो उस समय हमें कट लगा हुआ है, कट लगा हुआ है, लेकिन हमें महसूसता नहीं आई उस समय। लेकिन जैसे हमने देखा, आंखों से देखा, दृश्य आया, आत्मा बॉडी कॉन्शियस हुई और उह आ होना शुरू हो गया। तो जब हम कॉन्शियस नहीं होते हैं अपने फिजिकल बॉडी के इलनेस के बारे में, तो बीमारी का महसूसता नहीं होती है, ये कहना चाह रहे परमात्मा। इसलिए मन में कभी भी बीमारी का संकल्प नहीं आना चाहिए, तब कहेंगे सोल कॉन्शियस। बीमारी से कभी घबराओ नहीं, थोड़ा सा दवाई रूपी फ्रूट, कलयुग का फ्रूट कहते हैं परमात्मा दवाई को, खाकर उसे विदाई दे दो, खुशी-खुशी से हिसाब किताब चुक्त करो। और अगर दवाई से भी नहीं होता, कभी-कभी होता है ना दवाई खा करके दर्द कम होता है, तो उसको खाओ और दूर करो दर्द को, है ना, खुशी-खुशी से हिसाब किताब चुक्त करो। ये कैसे पॉसिबल है? brahmakumaris में meditation और उसमें अपने आप को शक्तिशाली बनाना, अपनी बॉडी से डिटैच करना, बॉडी से रिलेटेड बीमारियों के संकल्प ज़्यादा दिन भर ना करना, और को ना बताना उसके बारे में, खुशी-खुशी रहना, यही तरीका है। omshanti.